इस वीडियो को पहले देखकर आपको लग रहा है कि कोई बड़ी बात नहीं होगी, ट्रेन आई है बस, लेकिन ट्रेन आने से ये लोग खुशी से झूम क्यों उठे? आपको जानकर हैरानी होगी कि 9 घंटे की देरी के बाद जब ये एक ट्रेन प्लेटफॉर्म पर आती है तो ये लोग खुशी से झूम उठते हैं। ऐसा दावा हम नहीं बल्कि एक ट्विटर यूजर ने किया है। हमारे देश में ट्रेन की लेट लतीफ़ी आम बात हो गई है। हालांकि हाल ही के दिनों में इसमें काफ़ी सुधार हुआ। कई बार ट्रेन की देरी आपके धैर्य का भी इम्तिहान ले सकती है। कई यात्रियों को रेलवे स्टेशन पर धैर्य की इस कठिन परीक्षा से गुजरना पड़ता है, खासकर तब जब आपकी ट्रेन एक दो नहीं बल्कि 8 से 10 घंटे लेट हो। एक ऐसा ही वीडियो इन दिनों सोशल मीडिया पर छाया हुआ है। हार्दिक बोंथू नाम के एक ट्विटर यूजर ने अपनी ट्रेन की 9 घंटे की देरी से स्टेशन पर पहुंचने पर लोगों की प्रतिक्रिया का एक वीडियो ट्विटर पर पोस्ट किया। उनके पोस्ट के मुताबिक कुछ लोगों को पता था कि ट्रेन देर से चल रही थी और इसलिए वो अपने होटलों से देर से निकले थे। इसके बावजूद जैसे ही प्लेटफॉर्म पर ट्रेन आई, लोग खुशी से झूम उठे। मजेदार बात यह है कि लोग इस वीडियो में थके हुए नहीं दिख रहे, जैसा कि इतने लंबे इंतजार के बाद आमतौर पर होता है। लोग काफी एनर्जेटिक दिख रहे हैं। प्लेटफॉर्म के पास भीड़ है। थोड़ी दूर से आ रही ट्रेन की तेज रोशनी को बेसब्री से निहारते लोग नजर आ रहे हैं और जैसे ही ट्रेन प्लेटफॉर्म पर पहुंचकर धीमी होती है, लोग खुश हो जाते हैं, जोर-जोर से चिल्लाने लगते हैं, ताली बजाते हैं, सीटी बजाते हैं और यहाँ तक कि कुछ लोग डांस भी करने लगते हैं। ट्विटर कमेंट सेक्शन में लोग उतने ही रोमांचित हैं जितने वीडियो में। एक यूजर ने लिखा, ये एक ही समय में बहुत मजेदार और फनी है। Bureau report, metro Mumbai.